नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है 7 सितंबर 2020 और 7 सितंबर 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसका हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, बिहार के किस इंजीनियरिंग संस्थान में 15 करोड़ की लागत से नया इंक्यूबेशन सेंटर बनकर तैयार हो गया है, जहां नैनो पार्टिकल पर अध्ययन के लिए पहली बार क्लीन रूम का व्यवस्था किया गया है। तो ये जो 15 करोड़ की लागत से नया इंक्यूबेशन सेंटर तैयार किया गया है यह आईआईटी पटना परिसर में किया गया है। ये ऑप्शन इसका सही हो गया। और यहाँ तीन तरह के क्लीन रूम बनाया गया है जो कि क्लास 100, क्लास 1000 और क्लास 10,000 है। और दोस्तों क्लीन रूम क्या होता है, ठीक है, तो क्लीन रूम एक विशेष तरह का एक कमरा होता है जहाँ माइक्रोमीटर या नैनोमीटर डिवाइस पर अध्ययन या काम होता है। सामान्य कमरे में अगर नैनो पार्टिकल पर अध्ययन हो तो हवा में मौजूद धूलकण डिवाइस को प्रभावित करता है। हवा में मौजूद धूलकणों जो नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता वह भी नैनो डिवाइस से बड़े होते हैं। क्लीन रूम को इस तरह तैयार किया जाता है कि यहाँ डिवाइस सुरक्षित होते हैं और हवा में मौजूद धूलकण का उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा देश में कारोबार के अनुकूल माहौल को लेकर ease of doing business ranking जारी की गई है, तो इस रैंकिंग में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो हाल ही में दोस्तों केंद्र सरकार के द्वारा ease of, ease of doing business ranking जारी किया गया है। इस रैंकिंग में बिहार को मिला है 26वां स्थान, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और पिछले साल बिहार को 18वां स्थान मिला था और इस बार बिहार को 26वां स्थान मिला है। इस रैंकिंग में आंध्र प्रदेश को पहला स्थान मिला है, उत्तर प्रदेश को दूसरा स्थान मिला है। और इस वर्ष हर वर्ष मार्च महीने भी रैंकिंग जारी की जाती है। Ease of doing business ranking जो है ये मार्च महीने में ही लागू की जाती है, जारी की जाती है, लेकिन कोरोना वायरस के कारण इस साल इस रैंकिंग में विलंब हुआ है। अगला प्रश्न है, हाल ही में आरबीआई के द्वारा 1 जुलाई 2019 से 30 जून 2020 तक फर्जी अकाउंट ट्रांसफर के मामले में जिलों की रैंकिंग जारी की गई है। तो दोस्तों इस रैंकिंग में बिहार के किस शहर को देश में दूसरा स्थान मिला है? तो पटना को देश में दूसरा स्थान मिला है, ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया, यानी फर्जी अकाउंट ट्रांसफर में। देश में प्रथम स्थान पर दिल्ली आया है, जहां पिछले एक साल में चार सौ छियानवे फर्जी लेन देन की शिकायतें दर्ज की गई है। और देश में दूसरा स्थान पर आया है पटना, जहां पर पिछले एक साल में तीन सौ तिरानवे फर्जी लेन देन की शिकायतें दर्ज की गई है। इस मामले में दोस्तों बेंगलुरु का स्थान तीसरा है। अब दोस्तों नाम आया पटना का, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं।
तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा पटना जिला, ठीक है। अब देखिए पटना जिला का सीमा और किस किस जिला से सट रहा है। तो देखिए भोजपुर है, सारण है, वैशाली है, समस्तीपुर है, बेगूसराय है, लखीसराय है, उसके बाद नालंदा है और जहानाबाद है और अरवल है, ठीक है। और दोस्तों पटना जिला के साथ साथ एक प्रमंडल भी है और पटना प्रमंडल के अंतर्गत छह जिला आता है, पटना, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, रोहतास और कैमूर, ठीक है। और पटना का प्रमुख नदी सोन, गंगा और पुनपुन है। पटना को पाटलिग्राम, पाटलिपुत्र, कुसुमपुर, पुष्पपुर और अजीमाबाद के नाम से भी जाना जाता है। 1912 में पटना उड़ीसा तथा बिहार का राजधानी बना। बिहार में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जिला पटना है। गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना में हुआ था, जो कि 26 दिसंबर सोलह सौ छियासठ ईस्वी को हुआ था। पटना के गोलघर का निर्माण जॉन गॉस्टिन ने सत्रह सौ छियासी ईस्वी में करवाया था, जिसे अनाज के भंडारण के लिए बनाया गया था। तीसरा बौद्ध संगति का आयोजन पाटलिपुत्र यानी पटना में हुआ था, जिस जो कि दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में अशोक के शासनकाल में हुआ था। मेगास्थनीज जो कि यूनान का था, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में पटना आया था और डाइमेकस जो कि सीरिया का था, यह बिंदुसार के शासनकाल में पटना आया था। और बांकीपुर पटना में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन का आयोजन किया गया था, जो कि सत्ताईस व अट्ठाईस दिसंबर 1912 को हुआ था। इसके अध्यक्ष थे आर एन मधोलकर। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को शिक्षक दिवस के अवसर पर बेस्टो एडुट्रैक्स इंटरनेशनल अवार्ड 2020 की ओर से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों बेस्टो एडुट्रैक्स इंटरनेशनल अवार्ड 2020 की ओर से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किए गए हैं बिहार के प्रोफेसर आनंद मूर्ति। बी ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। और प्रोफेसर आनंद मूर्ति जो है दोस्तों मूक बाधिरों की सांकेतिक भाषा के विशेषज्ञ हैं और वर्तमान में कॉलेज ऑफ कॉमर्स पटना में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। अगला प्रश्न है, राज्य में उत्पादित फल और सब्जियों को विदेश भेजने के लिए बिहार के किस जिला में एक्सपोर्ट पैक हाउस बनाया जा रहा है? तो एक्सपोर्ट पैक हाउस का निर्माण किया जा रहा है पटना में, ये ऑप्शन इसका सही हो गया। अभी तक यह सुविधा देश के सिर्फ मेट्रो शहर में ही था, लेकिन अब बिहार में भी इसकी सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। वर्तमान वित्तीय वर्ष में एक्सपोर्ट हाउस के निर्माण के लिए तिरसठ दशमलव पाँच चार छः लाख रुपया दोस्तों मंजूरी दिया गया है। और बिहार कृषि विश्वविद्यालय सावौर जो कि भागलपुर में है, तो बिहार कृषि विश्वविद्यालय सावौर भागलपुर के तहत कृषि अनुसंधान संस्थान मीठापुर पटना के परिसर में पैक हाउस का निर्माण किया जा रहा है, ठीक है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में मछली पालन के क्षेत्र में सतत विकास और नीली क्रांति के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के अंतर्गत बिहार के कितने करोड़ के प्रस्ताव को केंद्र सरकार के द्वारा स्वीकृति दे दी गई है, यानी मंजूरी दे दी गई है? तो 107 करोड़ के प्रस्ताव को केंद्र सरकार के द्वारा मंजूरी दे दी गई है, ठीक है। इस योजना का उद्देश्य मछली उत्पादन और उत्पादकता बढ़ाना और आधुनिकीकरण करना और इस क्षेत्र में नुकसान को कम करना है। यहाँ पे दोस्तों मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पे नुकसान हो जाएगा, ठीक है। पीडीएफ में हम करेक्शन कर देंगे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, बिहार के किस इंजीनियरिंग संस्थान में बिहार का पहला कोल टेस्टिंग लैब का स्थापना किया जाएगा? तो बिहार का पहला कोल टेस्टिंग लैब का स्थापना किया जाएगा एनआईटी पटना में, ठीक है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। प्रदूषण नियंत्रण के लिए बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण पार्षद ने नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी एनआईटी पटना को पहली कोल टेस्टिंग लैब स्थापित करने का प्रस्ताव भेजा था, जिसे एनआईटी ने मंजूर कर लिया है। इस प्रोजेक्ट पर डेढ़ करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा और राज्य में ईंट भट्टों में प्रयोग हो रहे कोयले की जांच इससे की जाएगी, जिससे राज्य में प्रदूषण पर नियंत्रण भी किया जा सकेगा। अगला प्रश्न है, शिक्षक दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा वेबिनार के माध्यम से बिहार के कितने शिक्षक को राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो बिहार के दो पुस्तकों सॉरी शिक्षकों को सम्मानित किया गया है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। बिहार के दो शिक्षक अखिलेश्वर पाठक जो कि सारण के हैं और संत कुमार स्वामी जो कि बेगूसराय को है, इन दोनों को राष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित किया गया है। इसके अलावा राज्य ने दोस्तों राज्य सरकार ने राज्य के 20 शिक्षकों को राजकीय शिक्षक सम्मान से भी सम्मानित किया है। यानी दो शिक्षक हो गए जो कि राष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित हुए हैं और राज्य के अगर राज्य स्तर का बात किया जाए तो राज्य में 20 शिक्षक को राजकीय शिक्षक सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों ये था इसका current affairs. चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला प्रश्न था, हाल ही में बिहार विकास मिशन ने जिलों की वार्षिक रैंकिंग 2020 जारी की है। इसके अंतर्गत सात निश्चय योजना में बेहतर प्रदर्शन करने वाले जिलों में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर आया है? तो नालंदा जिला आ गया है प्रथम स्थान पे। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और कल का दूसरा प्रश्न था, हाल ही में बिहार के अमित चौबे के द्वारा किए गए इनोवेशन जिसका नाम है स्मार्ट सामुदायिक टीबी इनोवेशन, इसको सिंगापुर के वर्ल्ड क्लास इनोवेशन के लिए चुना गया है। तो अमित चौबे बिहार के किस जिला के निवासी है? तो पूर्वी चंपारण के, ठीक है। ये ऑप्शन इसका सही हो गया। तो कल के प्रश्न का सही उत्तर हो गया बी और ए।
आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में पुस्तक जैविक खेती के नुस्खे को राजभाषा गौरव पुरस्कार योजना के तहत प्रथम पुरस्कार प्राप्त हुआ है, तो यह पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? और आज का दूसरा प्रश्न है, बिहार के किस जिला में अटल टिंकरिंग लैब में निर्मित dew and air water generator का पेटेंट एक अमेरिकी IT company जनवरी 2021 तक करने जा रही है? ठीक है, तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। और दोस्तों, इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो खबरी एप्लीकेशन पे hamarabihar चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे प्रतिदिन दोस्तों इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। खबरी एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या आप डायरेक्ट प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छा ऑडियो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, वहाँ आपको वहाँ पे आपको ढेर सारा जीके, जीएस और करंट अफेयर्स जैसे ढेर सारा ऑडियो वर्जन मिल जाएगा, जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं, पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।